नमो नारायण, नमो नारायण। जय गौ माता, वंदे मातरम। आप हार्दिक को प्रणाम और हृदय से ओम शाम शनिश्चराय। प्रिय दर्शकों, मित्रों, साथियों, ये हमारे लिए अद्भुत उपहार है और बहुत बड़ी खुशी की बात है कि जिसे, जिसकी हमें तलाश है वो हमारे पास मौजूद है। मोको कहाँ ढूंढे बंदे, मैं तो तेरे पास। बस मुड़ना है भीतर की ओर, झांकना है भीतर, जुड़ना है श्वासों के साथ, अनुभव करना है चैतन्य सत्ता का भीतर जाने सदगुरु महाराज की कृपा से, क्योंकि गुरु महाराज घट के पट खोलते हैं, श्वासों के अद्भुत रहस्य का अनुभव कराते हैं सदगुरु। और जिन्हें गुरु महाराज जी का ज्ञान प्राप्त है, मैं उनसे खाली इतना कहूंगा, समय मत बर्बाद, तब पछताए क्या हो जब चिड़िया चुकी खेत। सुमिरन करो, सुमिरन करो, सुमिरन करो, सुमिरन करो, गुरु महाराज जी के दिए गए ज्ञान का भजन करो, भला इसी से होगा साथियों। नमो नारायण, नमो नारायण। आज की दाती gurumantra में बात करते हैं 12 अक्टूबर 2024 की राशिफल और पंचांग। राशिफल पे आऊं उससे पहले आज का पंचांग। आश्विन मास शुक्ल पक्ष की नौमी, विक्रम संवत 2081, आश्विन मास की 27 प्रविष्ट है। सक्षम उन्नीस सौ छियालीस आश्विन 20 तद अनुसार शनिवार 12 अक्टूबर 2024। सूर्यकालीन तिथि नौमी है। तिथि का जो समाप्ति काल है सुबह दस बजकर अट्ठावन मिनट, अगली तिथि दसवीं होगी। सूर्यकालीन योग धृति योग है। योग का जो समाप्ति काल है 13 अक्टूबर मध्य रात्रि बारह बजकर बाईस मिनट। सूर्यकालीन करण कौलव करण, करण का समाप्ति काल सुबह दस बजकर अट्ठावन मिनट, अगला करण तैतिल होगा। और सूर्यकालीन नक्षत्र श्रवण नक्षत्र, नक्षत्र स्वामी चंद्रदेव है। नक्षत्र का जो समाप्ति काल है वो 13 अक्टूबर सुबह चार बजकर सत्ताईस मिनट में, यानी आज चंद्रदेव स्वयं के नक्षत्र में संचरण करेंगे और चंद्रदेव मकर राशि में। 12 राशियों पर इसका क्या प्रभाव पड़ेगा, मैं आपके राशिफल की चर्चा करूंगा, लेकिन उससे पहले हर रोज की तरह आज की ग्रह योग है। प्रातःकालीन लगन कन्या लगन है। कन्या राशि में सूर्यदेव और केतुदेव का संचरण है। मकर राशि में चंद्रदेव है, मिथुन राशि में मंगल देव है, तुला राशि में बुध देव और शुक्रदेव का संचरण है। और 13 अक्टूबर प्रातः 6 बजे शुक्रदेव वृश्चिक राशि में संचरण करेंगे। 12 राशियों पर क्या प्रभाव रहेगा, ये वीडियो gurumantra with daati maharaj पर है, देख लीजिएगा। बृहस्पति देव वृषभ राशि, शनिदेव कुंभ राशि और राहुदेव मीन राशि, यह ग्रहों का संचरण और इसी आधार पर 12 अक्टूबर 2024 का मैंने राशिफल लिखा है। अभिजीत मुहूर्त सुबह ग्यारह बजकर चौवालीस मिनट से लेकर दोपहर बारह बजकर तीस मिनट तक रहेगा। अवधि जो है अभिजीत मुहूर्त की वो 46 मिनट की है और ये 46 मिनट आज के दिन कोई भी शुभ कार्य करने के लिए सबसे उत्तम मुहूर्त। कोई भी नया और शुभ कार्य जिस कार्य में चिरकाल तक लाभ लेना उसे अभिजीत मुहूर्त करें और अभिजीत मुहूर्त भगवान श्री हरि को बहुत प्रिय है। मित्रों साथियों, किसी भी शुभ कार्य को करने के लिए चौगड़ियों का अपना महत्व है। शुभ का चौगड़िया, लाभ का चौगड़िया और अमृत के चौगड़ियों में यदि आप शुभ कार्य संपन्न करेंगे तो आपके लिए अच्छा रहेगा। शुभ का चौगड़िया सुबह सात बजकर सैंतालीस मिनट से लेकर सुबह नौ बजकर चौदह मिनट, लाभ का चौगड़िया दोपहर एक बजकर चौंतीस मिनट से लेकर दोपहर तीन बजकर एक मिनट और अमृत का चौगड़िया दोपहर तीन बजकर एक मिनट से लेकर शाम चार बजकर अट्ठाईस मिनट तक रहेगा। आज का जो राहु काल है वो प्रातः नौ बजे से लेकर साढ़े दस बजे तक। राहु काल के दौरान शुभ कार्य करना, सौदा करना, पूंजी निवेश करना अनुकूल और उचित माना नहीं गया, ऐसी सलाह मेरी मर्जी आपकी। यात्रा पश्चिम दिशा की ठीक रहेगी। आज के दिन यात्रा पे जाने से पूर्व अदरक चबाते हुए यात्रा पे निकलेंगे तो कष्ट कम आएगा। फिर दर्शकों, मित्रों, साथियों, समय, साधन, परिस्थिति और काल में बहुत परिवर्तन आया है। आप किसी भी दिशा में यात्रा करें, मेरा प्रतिबंध आपके ऊपर नहीं, क्योंकि यात्रा की अति आधुनिक साधन इस समय उपलब्ध है। हाँ, आज जब आप यात्रा के लिए घर से बाहर निकले तो पहले सात कदम पश्चिम दिशा की ओर जाए, इष्ट देवता, कुल देवता, पितृ देवता का ध्यान करते हुए मंगलमय यात्रा की कामना के साथ राइट टर्न लीजिए और यात्रा पे जाएंगे तो कष्ट कम आएगा, न बना रहे।
मित्रों, लेकिन मैं आपसे जानकारी देना कि ये जनरल प्रोडक्शन है। आप अपने बारे में कुछ जानना चाहते हैं, आप अपनी जन्म कुंडली को दिखाना चाहते हैं, क्योंकि आपके बारे में सही जानकारी आपकी जन्म कुंडली से मिलेगी। तो मेरा निवेदन है, नीचे नंबर आ रहे हैं, इन नंबरों पर संपर्क करके आप मेरे से संपर्क स्थापित कर सकते हैं। अवश्य मैं आपको सहयोग करूंगा। हाँ, जो फोन उठाएंगे वो आपसे कहेंगे कि गुरु महाराज जी से, daati maharaj से बात करनी है तो आपको गौ सेवा करनी होगी। मित्रों और साथियों, मेरा संपूर्ण जीवन गौ, गौ सेवा के लिए, मेरी गायें सुखी रहे, मैं ये कार्य करता हूँ। समयकाल परिस्थितियां हमेशा एक सी नहीं रहती साथियों। मेरी आर्थिक स्थिति इस समय थोड़ी सी कमजोर है और मेरे पास गायें हैं, मेरी गायें सुखी रहे, मैं आप लोगों की सेवा में हूँ। तो ये मेरा आदेश भी लोगों को है कि लोगों से कहिएगा गायों की सेवा करें। तो जो लोग आपको फ़ोन पर कहते हैं कि गायों की सेवा करें तो उसको अदरवाइज मत लीजिएगा, ऐसा मेरा ही निर्देश है। लेकिन मैं धन कमाना नहीं चाहता हूं, नहीं मुझे धन चाहिए। वर्तमान परिस्थितियों को देखते हुए मेरी गायें सुखी रहे, मैं आपसे निवेदन कर रहा हूं, बाकी आपकी मर्जी।
मेरा एक छोटा सा निवेदन है मित्रों और साथियों, आप सभी लोग शनिधाम का जो नंबर है, गौशाला का नंबर है, उस पर आप फोन करते हैं। जो लोग वहां काम करते हैं उनका ऑफिस का अपना एक टाइम है। आपके फोन जो उठाए जाएंगे वो सुबह 9 बजे से लेकर शाम 8 बजे के बीच में उठाए जाएंगे। इसलिए मेरा निवेदन है कि 8 बजे के बाद आप फोन नहीं करें। आपके फोन इस बात की फिर वहां जानकारी आपको कोई नहीं देगा। तो जो भी जो शनिधाम के नीचे नंबर आ रहे हैं गौशाला के, इन नंबरों पर संपर्क जो होगा वो सुबह 9 बजे से लेकर शाम 8 बजे तक की होगा। इस बात का ध्यान रखिएगा।
फिर दर्शकों, मित्रों, साथियों, 12 अक्टूबर आपका जन्मदिन है, फिर शादी की साल करे तो मेरी ओर से आपको हार्दिक शुभकामनाएं। आपका जीवन खुशियों से भरा रहे, शनिदेव के श्री चरणों में मेरी प्रार्थना। 12 अक्टूबर आपका जन्मदिन या फिर शादी की साल करे तो जो उपाय बताने जा रहा हूं ये साल भर आपको लाभ और सफलता देगा। यदि आपकी शादी की साल करे तो पति पत्नी दोनों इस उपाय करें। अगर आपका जन्मदिन तो उपाय आप खुद करें। आज प्रातःकाल नित्य क्रम स्नान उपरांत तुलसी मैया के आगे शुद्ध देसी घी का दीपक जलाए। ये टोटल 5 दीपक लेना है। तुलसी मैया के आगे शुद्ध देसी घी का दीपक और घर के चार कोनों में ध्यान रखना, अग्नि कपड़े वगैरह पास में, चारों कोनों पर घर और घर पे मध्य में भी 5 दीपक जलाने हैं। और ये दीपक देसी कपूर, भीमसैनी कपूर या ब्रास कपूर करें। तुलसी मैया के आगे शुद्ध देसी घी का दीपक और घर के चारों कोनों और मध्य में ब्रास कपूर का, देसी कपूर का दीपक और तुलसी मैया के आगे बैठकर ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः इस मंत्र का जाप। आज नारायण श्री हरि के चरणों में 108 पीले पुष्प अर्पित करना भी आपके लिए लाभदायक रहेगा। पूजा के बाद सदानुसार चने की दाल, गुड़, पका हुआ पपीता किसी गरीब निर्धन जरूरतमंद महिला को दान में देंगे तो दिन बहुत अच्छा बीतेगा। ये उपाय आज तो करें करें, हर गुरुवार को करें और साल भर करें, कष्ट और परेशानियां आपके पास नहीं आएगी, ना मना रहे। अब मैं आज के दाती gurumantra में आपकी राशिफल की चर्चा करूंगा। ये जो राशिफल है आपकी चंद्र राशि आपके नाम राशि पर आधारित है। राशिफल पुरुषों के लिए भी है, महिलाओं के लिए भी है, बुजुर्गों के लिए, बच्चों के लिए। सबसे पहले बात करूंगा मेष राशि। दसम भाव में चंद्रदेव और दसम भाव में चंद्र स्वयं अपने श्रवण नक्षत्र में संचय करें। ग्रह गोचर की शुभ दृष्टि है और गोचर शुभ होने से हर क्षेत्र में सफलता मिलेगी, मनोकामना पूर्ण होगी, कार्य में उन्नति का अवसर मिलेगा और मन प्रसन्न रहेगा और भाई बंधुओं का पूर्ण सहयोग मिलेगा। आर्थिक लाभ से भौतिक सुख साधन बढ़ेंगे। कामकाज, कारोबार, आर्थिक दृष्टिकोण सफलता के बेहतर संकेत है। नौकरी और शिक्षा के क्षेत्र में आ रही बाधाओं से छुटकारा मिलेगा और आप, आपको अपनी मेहनत के अनुसार अच्छा फल मिलेगा। क्या करें? सामाजिक व्यवस्था में सहयोग करें। क्या ना करें? महत्वपूर्ण कार्य में लापरवाही नहीं करें। शुभ अंक तीन, शुभ रंग लाल, भाग्य आपके पक्ष में सत्तर परसेंट लाभ का संकेत है मेष राशि वालों। आज सुबह सुबह ब्रह्म मुहूर्त में, आज बारह के बारह राशि के लोग ब्रह्म मुहूर्त में जाप, साढ़े तीन से साढ़े पांच बजे के बीच में जाप करना। मंत्र सबके अलग अलग, लेकिन जाप सबको ब्रह्म मुहूर्त में करना है। ओम शम अघोक्षाय नमः, इस मंत्र का जाप करना उत्तम रहेगा। नमन। और बात करते हैं वृषभ राशि। वृषभ राशि वालों के लिए नौवें भाव में चंद्रमा है, नौवें भाव में चंद्रदेव अपने ही नक्षत्र श्रवण नक्षत्र में संचरण करें। कामकाज, कारोबार, नौकरी, व्यवसाय, समाज और परिवार में संतुलन बनाए रखना बहुत जरूरी है। अपनों को साथ लेके चलना बहुत जरूरी है। बुजुर्गों की सलाह से काम करेंगे तो परेशानियां कम होगी और मनोकामनाओं की पूर्ति होगी, लेकिन परिश्रम की आवश्यकता है। थाली में परोसकर कुछ नहीं मिलेगा। कार्य क्षेत्र में संयम बनाए रखना उचित होगा और संतान पक्ष और पारिवारिक सदस्य पर विशेष ध्यान देना होगा और बुजुर्गों की सलाह इग्नोर नहीं करें। धर्म कर्म में रुचि और यात्राओं का योग भी है। सकारात्मक प्रयासों की वजह से नौकरी में मनोनुकूल लाभ प्राप्त होंगे। जॉब को लेकर सफलता मिलेगी और शिक्षा के क्षेत्र में उत्तम अवसर मिलेगी। क्या करें? किसी गरीब निर्धन व्यक्ति की सेवा करने से परमात्मा प्रसन्न होगा और आपके रुके हुए काम बने। क्या ना करें? व्यर्थ के सैर सपाटे में समय नष्ट ना करें। शुभ अंक दो, शुभ रंग क्रीम, भाग्य आपकी पक्ष में पैंसठ परसेंट लाभ का संकेत है वृषभ राशि वालों। ओम शम नील लोहिताय नमः, इस मंत्र का सुबह सुबह ब्रह्म मुहूर्त में जाप करना उत्तम रहेगा। नमन बात करते हैं मिथुन राशि। अष्टम भाव में चंद्रदेव और अष्टम भाव में चंद्रदेव स्वयं अपने ही नक्षत्र श्रवण नक्षत्र में संचय करे, परेशानी है, उठापटक है, तनाव है। मन की चंचलता की वजह से रिश्तों में दरार आएगी, जीवन साथी से टकराव और सरकारी मामले उलझ सकते हैं। समय की प्रतिकूलता की वजह से अचानक बनते हुए कार्य में व्यवधान आएगा और मनोरथ सिद्ध नहीं होंगे। व्यवसाय में हानि का प्रबल संग धन का अपव्यय और मानसिक और शारीरिक असंतुलन भी रहेगा। कार्य में रुकावट है, कर्मचारियों का सहयोग नहीं मिलेगा, अनायास कोई आरोप भी आप पर लग सकता है, सावधानी से डरा नहीं रहा हूं, प्रिवेंशन बेटर देन। क्या करें, गरीब को दवा का दान देना उत्तम रहेगा। क्या ना करें, किसी अनजान व्यक्ति को अपने कार्य में सम्मिलित ना करें। शुभ अंक एक, शुभ रंग सफेद। भाग्य आपके पक्ष में केवल केवल तीस परसेंट लाभ का संकेत है मिथुन राशि वालों। ओम सम सर्व अभिष्ट प्रदाय नहीं नमः। साढ़े तीन से साढ़े पांच के बीच में घर में सरसों का तेल का दीपक जलेगा और इस मंत्र की तीन माला, पांच माला या सात माला श्रद्धानुसार करिएगा, काम भी बनेंगे और परेशानियों में कमी भी आएगी। नमन। और बात करते हैं कर्क राशि, लेकिन उससे पहले सुंदर ज्योतिष सूत्र। मित्रों साथियों, राहुदेव मेष राशि, सिंह राशि और धनु राशि में है तो ऐसा जातक बहुत जल्दी में बड़े बड़े निर्णय लेने का साहस रखता है। ऐसे जातक के विचारों में, सोच में बहुत दम होता है। ऐसा जातक अपने विचारों को कुछ करना चाहे तो बहुत अच्छा कर भी सकता है। टेक्निकली और शोध के क्षेत्र में बहुत सफलता मिलती। एक बात और मैंने देखी, किसी भी जातक की जन्मकुंडली में चंद्रमा अष्टम भाव में व्यक्ति बिना बात डरता है, बिना बात अलर्ट रहता है और हमेशा भविष्य की तैयारी में लगा रहता है। और यदि ऐसा व्यक्ति गलत सोचता है तो उसके साथ बहुत जल्दी गलत घटित भी हो जाता है, इसलिए बचना चाहिए। आयुर्वेदिक की चर्चा है, नुस्खों की चर्चा है। मनुष्य को प्रकृति के साथ रहना बहुत जरूरी है और प्रकृति के साथ हम है नहीं। कई बार मैं हमेशा आपसे कहता हूं, हमारा खान पान बिगड़ गया है। जब हमें सोना चाहिए उस समय खाते हैं और जब हमें सोन खाना चाहिए उस समय हम सोते हैं। हमारी दैनिक दिनचर्या अस्त व्यस्त हो गई और ये कारण से हमारा पेट खराब हो गया और जिसका पेट खराब है उसका संपूर्ण जीवन बर्बाद हो जाता है। इस बात का ध्यान रखिएगा। यदि आपका पेट साफ नहीं होता है, खट्टी डकारें आती है, कब्ज रहती है, तन में भारीपन रहता है, पूरा दिन ऐसा लगता है कि सो जाए, मन भारी रहता है, आप तरह तरह की दवाएं ले रहे हैं और उस दवाओं में सनाई की पत्तियां भी होती है। मैंने देखा है कई बार ज्यादा सनाई आंतों को नुकसान पहुंचाता, ध्यान रखिए। और आज जो बताने जा रहा हूं ये है आपके पेट संबंधी संपूर्ण परेशानियों का निवारण कर दे। जिसका पेट साफ नहीं हो रहा है, सुबह सुबह उठिए, एक गिलास गर्म पानी में आधा चम्मच हल्दी पाउडर मिक्स करिए, अच्छी तरह करिए, मिला करके सुबह सुबह खाली पेट पी ले, पी जाइए, करके देखिएगा। रात में सोते समय एक चम्मच इसबगोल की भूसी एक चम्मच छोटी हरड़ का पाउडर गाय के देसी गाय के दूध में 250 ग्राम के दूध में इसको अच्छी तरह मिक्स करिए और पी जाइए। गर्म पानी में भी ले सकते हैं। तीन दिन के बाद मुझसे बात करिएगा, सारा के सारा पेट संबंधी मसला आपके कंट्रोल में हो। बहुत सुंदर नुस्खा है, अच्छा लगता तो शेयर करिएगा और मेरे चैनल को फॉलो करिए, सब्सक्राइब करिए, आपको अच्छा लगे। बहुत अच्छी अच्छी चीजें बताता हूं मैं आपको। नमन बात करते हैं कर्क राशि। सप्तम भाव में चंद्रदेव, सप्तम भाव में चंद्रदेव अपने ही नक्षत्र श्रवण नक्षत्र में संचर, सितारों की चाल अनुकूल, विशेष कार्य में सफलता मिलेगी, मनोकामना पूर्ण होगी, आर्थिक स्थिति उत्तम रहेगी, भूमि और वाहन का लाभ मिलेगा, पारिवारिक जीवन में अनुकूलता आएगी और यात्रा सफल रहेगी। जीवन साथी के साथ रिश्तों में प्रगाढ़ता आएगी, सोच सकारात्मक रहेगी। युवा और विद्यार्थी उच्च शिक्षा और कैरियर के क्षेत्र में अच्छे अवसर मिलेंगे और व्यापार में लाभ और निजी संबंधों में भाग्यशाली रहेगी। क्या करें, बड़े लोगों से मेलजोल बढ़ाए, क्या ना करें, कार्यस्थल पर राजनीतिक जोड़ तोड़ में ना पड़े। शुभ रंग दो, शुभ रंग भूरा। भाग्य आपके पचहत्तर परसेंट लाभ का संकेत है कर्क राशि वालों। ओम शम नील वर्णाय नमः, इस मंत्र का जाप आपको खुशी प्रदान करेगा। नमन बात करते हैं सिंह राशि। छठे भाव में चंद्रदेव, छठे भाव में चंद्रदेव स्वयं अपने ही नक्षत्र श्रवण नक्षत्र में संचय करें, ग्रह गोचर अनुकूल है। आर्थिक लाभ की इच्छा पूरी होगी, आयात निर्यात संबंधी कार्य में उन्नति होगी, स्वास्थ्य और पुरुषार्थ बढ़ेगा, कार्यक्षेत्र में लोग आपका सम्मान करेंगे, शुभ कार्य संपन्न होंगे, स्वास्थ्य उत्तम रहेगा, भाग्य का अच्छा साथ मिलेगा, कामकाज कारोबार कैरियर में लाभ के अच्छे अवसर मिलेंगे, शत्रु षड्यंत्र से पीछा छूटेगा और देश विदेश से शुभ समाचार की प्राप्ति का भी। क्या करें, नए लोगों से मित्रता करना उत्तम रहेगा। क्या ना करें, लेकिन मित्रता में पूरा भेद नहीं देना है आज, इस बात का भी ध्यान है। मन का भेद नहीं दीजिए आज किसी को। नमन शुभ अंक पांच, शुभ रंग पीला, भाग्य आपकी पक्ष में पचहत्तर परसेंट लाभ का संकेत है सिंह राशि वालों। ओम शम विष्णु भक्ताय नमः, इस मंत्र का सुबह सुबह दो तीन माला जाप करेंगे, पूरा दिन खुशियों से बीतेगा। नमन बात करते हैं कन्या राशि। पंचम भाव में चंद्रदेव, पंचम भाव में चंद्रदेव स्वयं अपने ही नक्षत्र में संचरण करें, काम बनेंगे, आवश्यकताओं की पूर्ति होगी, लेन देन के मसले, धन की प्राप्ति होगी, समाज में सर्कल बहुत अच्छा रहेगा और मन प्रफुल्लित और प्रसन्नचित रहेगा। लेकिन ध्यान रखिएगा, जल्दबाजी में काम नहीं करना है, कार्यक्षेत्र पर पूर्ण ध्यान देना है, संतान पक्ष को साथ लेकर चलना है और सरकारी अफसरों से रिश्ते खराब नहीं करना है। एक बात और ध्यान रखिएगा, व्यर्थ के संबंध और वार्ता से धन समय का अपव्यय नजर आ रहा है, आसपास का सर्कल देख लीजिए, तथाकथित लोगों से सावधान रहिएगा। क्या करें, अपनों के साथ संबंध सुधारें, क्या ना करें, बिना सोचे समझे कहीं निवेश ना करें। शुभ अंक नौ, शुभ रंग पर्पल, भाग्य आपके पक्ष में साठ परसेंट लाभ का संकेत है कन्या राशि वालों। ओम शम विरूपाक्षाय नमः, इस मंत्र का जाप करना आज सुबह सुबह उत्तम रहेगा। नमन। और बात करते हैं तुला राशि। चौथे भाव में चंद्रदेव, चौथे भाव में चंद्रदेव श्रवण नक्षत्र में संचरण में, श्रवण नक्षत्र चंद्रदेव का अपना नक्षत्र है। ग्रहगोचर इस बात का संकेत दे रहे हैं कि आज परेशानी है, कामकाज, कारोबार, नौकरी, व्यवसाय, समाज और परिवार में उठापटक है और विवादित सौदों में पूंजी निवेश किया तो चौथे भाव में चंद्रमा नुकसान देता है। अशुभ फलों की प्राप्ति, शत्रु हानि पहुंचा सकता है। किसी पर भी अधिक भरोसा करना नुकसानदायक रहेगा। अपनी योजनाओं के प्रति सतर्क और संकट है भाई, लापरवाही नहीं करें। विद्यार्थियों और युवाओं को आज विशेष सावधान रहना पड़ेगा। क्या करें? माता पिता के साथ रहें, माता की आज्ञा का पालन करें, माता के विचारों के अनुसार चलना जरूरी हो। क्या ना करें? स्थान परिवर्तन ना करें। शुभ अंक एक, शुभ रंग क्रीम। भाग्य आपके पक्ष में केवल 35% लाभ का संकेत है। तुला राशि वालों, ओम शम नील छत्राय नमः। सुबह सुबह साढ़े तीन से साढ़े पांच के बीच में घर में सरसों का तेल का दीपक जलाइए, शुद्ध आसन पर बैठिए, इस मंत्र की तीन माला जाप करिए, कष्ट कम आएंगे और दिन अच्छा बीत जाएगा। अनुमान बात करते वृश्चिक राशि, तीसरे भाव में चंद्रदेव, तीसरे भाव में चंद्रदेव स्वयं अपने ही नक्षत्र श्रवण नक्षत्र में संचय करें, समय शुभ और अनुकूल होगा। आर्थिक परिस्थिति में सुधार होगा, विचार भी महत्वपूर्ण कार्य सिद्ध होंगे, पारिवारिक स्थिति उत्तम रहेगी, स्वजनों का सहयोग धन लाभ होगा। Medical, civil services, C A, C S, UPSC के क्षेत्र में अध्ययनरत विद्यार्थियों के लिए लाभ का संकेत है। मन अनुकूल परिणाम प्राप्त, लाभ प्राप्ति के अच्छे अवसर मिलेगा। अकस्मात धन प्राप्ति भी होगी। क्या करें? पुराने मित्रों से मेलजोल बढ़ाए। क्या ना करें? अपनों से झूठ ना बोले। शुभ अंक चार, शुभ रंग भूरा। भाग्य आपके पक्ष में पंचानवे परसेंट लाभ का संकेत है वृश्चिक राशि वालों। ओम शम गुणात्मने नमः, इस मंत्र का जाप करना उत्तम रहेगा। नमन। और बात करते हैं धनुराशि, दूसरे भाव में चंद्रदेव, दूसरे भाव में चंद्रदेव शम अपने ही नक्षत्र श्रवण नक्षत्र में संचय करें, सेवा का अवसर मिलेगा, सामाजिक वर्चस्व बढ़ेगा, कामकाज, कारोबार, नौकरी में उत्तम अवसर के साथ परिवार का पूर्ण सहयोग मिलेगा, सामाजिक रुतबा ठीक रहेगा, पारिवारिक वातावरण अनुकूल रहेगा, विद्यार्थियों का अध्ययन में रुचि बढ़ेगी। इनकम टैक्स, किसी उच्च पदों पर प्रशासनिक अफसर हैं, मनोनुकूल सफलता और उन्नति का अवसर। प्रशासनिक अफसरों को लिए आज का दिन बड़ा शुभ रहेगा। प्रमोशन का, मान सम्मान का, इस सब बढ़ोतरी का संकेत है। क्या करें? कार्य व्यवसाय के प्रति थोड़ा सचेत रहे। क्या ना करें? जल्दबाजी में कोई निर्णय नहीं ले। शुभ घाट, शुभ रंग गुलाबी। भाग्य आपके पक्ष में साठ परसेंट लाभ का संकेत है। धनुराशि वालों, ओम शम वज्रदेहाय नमः, इस मंत्र का जाप करना अति उत्तम रहेगा। बात करते हैं मकर राशि, लेकिन समस्याओं के समाधान में आज के लिए बहुत सुंदर उपाय। बहुत से लोगों ने कहा साहब जीवन में विघ्न बहुत है, कष्ट बहुत है, बाधाएं बहुत है, क्या करें? ये उपाय किसी भी माह के शुक्ल पक्ष के प्रथम शनिवार को करना, प्रातः ब्रह्म मुहूर्त में। शुक्रवार की रात श्रद्धापूर्वक काले तिल किसी मिट्टी के पात्र में भरकर भरकर अपने पूजा स्थान में रख दीजिए और साथ में अखंड जोत जला दीजिए सरसों के तेल की। भगवान शनिदेव का पंचोपचार पूजन करें, धूप दीप नैवेद्य पुष्प अक्षत अर्पित करें। ओम ह्रीं सूर्य पुत्राय क्लीं कृष्णाय नमः, इस मंत्र की तीन माला जाप। शनिवार को प्रातः ब्रह्म मुहूर्त में ये जो तिल है वो चींटियों को डाल दीजिए। लगातार इक्कीस शनिवार कर देना, हर विघ्न, हर परेशानी, हर कष्ट से छुटकारा मिटेगा। नमो नारायण। वास्तव में बहुत अच्छी चीज बता रहा हूं। वेद, द्वार वेद पर क्या करें? बहुत से लोगों ने कहा द्वार वेद क्या होता है? जब किसी द्वार के सम्मुख कोई बाधा हो उसे द्वार वेद के, जैसे सीढ़ी हो, खंबा हो, ये नुकसानदायक। घर के एकदम सामने इन चीजों का होना नुकसानदायक है। इसी को द्वार वेद और द्वार वेद होना नहीं चाहिए। नमन बात करते हैं मकर राशि, लगन भाव में चंद्रदेव, लगन भाव में चंद्रदेव स्वयं अपना ही श्रवण नक्षत्र में संचरण कर रहे हैं। ग्रहों की शुभ दृष्टि होने से सास और परिश्रम से हर कार्य में सफलता मिलेगी। निर्मूल शंका वाद विवाद दूर होंगे, अपनों का सहयोग मिलेगा। घर परिवार में शुभ और मांगलिक कार्य संपन्न होंगे। अनुयोगी सफलता के लिए किए गए प्रयास सार्थक होंगे। कॉलेज, यूनिवर्सिटी, नौकरी, व्यवसाय, मतलब विद्या का क्षेत्र हो, शिक्षा का क्षेत्र हो, नौकरी का, कारोबार का उत्तम अवसर और लाभ है, कहीं टेंशन नहीं है। क्या करें? परिवार का सहयोग करें आज, क्या ना करें, यात्रा में लापरवाही नहीं करें। शुभ अंक सात, शुभ रंग क्रीम, भाग्य आपके पक्ष में 80% लाभ का संकेत है मकर राशि वालों। ओम सम नीलांजन निभाय नमः, इस मंत्र का जाप करना उत्तम रहेगा। नमन बात करते हैं कुंभ राशि, बारहवें भाव में चंद्रदेव, बारहवें भाव में चंद्रदेव स्वयं अपने ही नक्षत्र में श्रवण नक्षत्र में संचरण करें। सितारों की चाल प्रतिकूलता, परेशानी और कष्ट का संकेत है। कहीं से अप्रिय समाचार मिल सकते हैं और मन को दुखी करेंगे। धन का उपयोग, कार्य में बाधा उत्पन्न होगी। पारिवारिक उलझे मन को मन को परेशान करेगी और घर परिवार में आज विरोध का सामना करना पड़ सकता है। कार्य संबंधी बाधा उत्पन्न होगी, लेन देन के मसले अटकेंगे, रकम डूब सकती है और कानूनी झमेलों से दूर नहीं रहा तो मोटा नुकसान भी हो सकता है। क्या करें? मित्रों और स्वजनों से व्यवहार मधुर रखकर उनके सहयोग से काम करें। क्या ना करें? कानूनी मामलों में लापरवाही ना करें। शुभ अंक आठ, शुभ रंग केसरिया, भाग्य आपके पक्ष में केवल 40% लाभ का संकेत है कुंभ राशि वालों। ओम शम नित्याय नमः, इस मंत्र का शुभ शुभ ब्रह्म मुहूर्त में तीन माला जाप करना। अपनी पूजा स्थान में सरसों का तेल का दीपक जलाए, तीन माला इस मंत्र की जाप करें और दो पाठ शनि चालीसा करेंगे तो कष्ट कम आएगा। नमन बात करते हैं मीन राशि, ग्यारहवें भाव में चंद्रदेव, ग्यारहवें भाव में चंद्रदेव स्वयं अपने ही नक्षत्र श्रवण नक्षत्र में संचरण समय उत्तम है। कार्य क्षेत्र में वांछित सफलता हासिल होगी। कंपटीशन प्रतियोगिता में विजय होंगे। शत्रु अपने मंसूबे में नाकाम होगा। सास पराक्रम तेज बढ़ेगा, मातृ का सहयोग मिलेगा। युवा वर्ग को पीछे से चली आ रही परेशानी से मुक्ति मिलेगी। नया कार्य करने के लिए परिवार का सहयोग प्राप्त होगा और परिवार के साथ अपनों का व्यवहार अच्छा रहा तो दिन बहुत अच्छा बीतेगा। शिक्षा के क्षेत्र में सफलता मिलेगी। क्या करें? कार्य संबंधी गोपनीयता बना कर रखें। क्या ना करें? विवादित मुद्दों पर न पड़े। शुभ अंक पांच, शुभ रंग पर्पल, भाग्य आपके पचहत्तर परसेंट लाभ का संकेत है मीन राशि वालों। ओम शम कुर्मंगाय नमः, इस मंत्र का जाप करना उत्तम रहेगा। नमः। फिर दर्शकों मित्रों साथियों, ये था बारह के बारह राशियों का राशिफल। नक्षत्र गणनाओं के आधार पर मेरा निजी आकलन, न भय न भ्रम न भ्रांति विवाद न तर्क, सेकंड ओपिनियन का अधिकार आपका था, आपका है, आप ही का रहेगा। मन अनुमान ये आपकी मर्जी। हाँ, आकलन मेरा था, मेरे से कोई भूल होगी दोनों हाथ जोड़कर क्षमा मांगता हूँ। आप सुखी रहे, आप स्वस्थ रहे, समृद्धिशील रहे। शनिदेव के चरणों में मेरी प्रार्थना। नमस्कार। राजस्थान का हर व्यक्ति जानता है कि daati maharaj गायों से बहुत प्यार करते हैं, बेटियों से बहुत प्यार करते हैं। हजारों सैकड़ों बेटियों के लिए जीवन के लिए मैंने अपना संपूर्ण जीवन दिया है और ये मेरा शौक था, मेरी राष्ट्र की धरोहर थी और ये करना मेरा कर्तव्य और कर्म था। मैं आपको किसी वजह से नहीं सुना रहा हूँ, बस खाली बता रहा हूँ कि ये मेरा जीवन का लक्ष्य रहा है।
मनुष्य हूं और मानव होने के नाते मेरा कर्तव्य है कि मैं अपनी राष्ट्र की सेवा करूं। मैं इस राष्ट्र का नागरिक हूं। 30 सालों से मैं बेटी बचाओ और गौ सेवा में अपना जीवन इस राष्ट्र के साथ लगाया है। वर्तमान परिस्थितियां आर्थिक दृष्टिकोण से मेरी अनुकूल नहीं है। धन नहीं मांग रहा हूं कि मुझे आप पैसे दीजिए, नहीं, पहले भी कभी नहीं मांगा और अब भी मैं नहीं कह रहा हूं। और ये मेरा अहंकार नहीं है, क्योंकि धन को लेकर मैं राष्ट्र के सामने कभी नहीं आया था। हमेशा मैंने ये कहा कि साहब सेवा करिए आप, मैं भी सेवा करता हूं, आप भी सेवा करिए, धन नहीं चाहिए। लेकिन वर्तमान में जो आर्थिक परिस्थिति है वो मेरे को ये कहने के लिए मजबूर कर रही है कि शनिधाम गौशाला की गायें दुखी नहीं रहे, इसके लिए मुझे आपका सहयोग चाहिए। और सहयोग के लिए मैं स्वयं आपके साथ खड़ा हूं, आपकी समस्याओं के समाधान के लिए। भाई आप अपनी जन्म कुंडली का अवलोकन कराना चाहते हैं, आप अपनी जन्म कुंडली बनाना चाहते हैं, आपको बहुत सी चीजों की जानकारी चाहिए, तो मैं आपके साथ खड़ा रहूंगा, पूरे साल खड़ा रहूंगा, जब तक जीऊंगा तब तक खड़ा रहूंगा। नंबर आ रहा है, इन नंबरों पर संपर्क करिए, आप मेरे से बात करिए, लेकिन इसकी एवज में गायों के लिए चारे की व्यवस्था कर लीजिए। और इसीलिए मैंने कहा था कि भाई थोड़ा दिन इस समय मैं परेशानी में हूं और मेरी गायें चारों को लेकर थोड़ी सी परेशान हैं, ऐसा हृदय से आया। लोगों ने कहा कि राष्ट्र आपसे प्यार करता है daati maharaj, एक बार निवेदन करिए। तो मैं दान नहीं मांग रहा हूं, फिर भी मैं अभी भी मैं मेरा ये अहंकार नहीं है साथियों, मेरा राष्ट्र सर्वोपरि है। मैं ये नहीं कह रहा हूं, मैं ये कह रहा हूं मैं परिश्रम करूंगा आपके लिए और परिश्रम के एवज में गायों के लिए चारे की व्यवस्था करिए। शनि भगवान आपकी रक्षा करे और आपका जीवन सदा खुशियों से भरा रहेगा, ऐसा मेरा निवेदन। और वे लोग जो सक्षम है, सामर्थ्यवान है और जिन्हें daati maharaj के ज्योतिषीय समाधान की आवश्यकता नहीं, तो उनको मेरा प्रणाम। क्योंकि बहुत से लोगों को मैंने देखा है पिछले एक महीने में लगभग लगभग 20 से 25-50 लोग ऐसे भी हैं। मैं उन सब के प्रति अपना आभार प्रकट करता हूं और ये सहयोग मैं जीवन भर याद रखूंगा। मित्रों, समय ऐसा है कि मेरी परिस्थिति आर्थिक दृष्टिकोण से अनुकूल संकेत नहीं दे रही है, इसलिए मैंने राष्ट्र से कहा कि शनिधाम गौशाला में परेशानी नहीं चाहिए। सरकार सपोर्ट कर रही है, अपनी सीमाओं में रहते हुए जो सरकार करती है, लेकिन उससे पूरा नहीं पड़ता है, ये आप भी जानते हैं। शासन की अपनी एक सीमा है और अपनी मर्यादा है, और शासन के पास और बहुत से काम है। लेकिन फिर भी मैं आप सभी का धन्यवाद देते हुए हृदय से पुनः एक बार निवेदन करना चाहता हूं कि आपको लगता है कि daati maharaj के साथ शनिधाम गौशाला में खड़ा रहना है, नंबर है, जरूर सहयोग करें। मेरा कोई दबाव नहीं है, प्रार्थना थी। ओम नमो नारायण, ओम नमो।